तो हमने नरेंद्र मोदी जी के जो सपना है कि उसको जो rajasthan में या भारत के अंदर उस Congress मुक्त करना है, उसकी शुरुआत हमने Pali जिले से की है।
मैं प्रदीप जी आपको बताऊं कि राजीव गांधी जी कहते थे कि मैं 100 रुपये भेजता हूं और 10 रुपये पहुंचते हैं।
हम पार्टी में हैं तो हम लोग ये चाहते ही हैं कि नए को मौका मिले। इस बार नहीं मिला है तो अगली बार मौका मिलेंगे, मेहनत जरूर करेंगे और अगली बार कोशिश करके हम लोग पार्टी हमारे पे विश्वास करेगी, हमारे को टिकट देगी।
Congress के राज में ये हुआ है कि नशा Pali संभाग में चरम पे है, आप आंकड़े उठा कर देख लीजिए, और नशा युवाओं को खराब कर रहा है। अफीम, चरस, गांजे के बारे में Pali जिले में सुन नहीं पाते थे, मगर ये 5 सालों में असोजी के वरदस्त प्राप्त नेताओं ने Pali को बर्बाद कर दिया है और ये पब्लिक मैसेज है। ये
केसाराम जी का भी नाम है वहाँ पे, हेमंत जी चौधरी का भी नाम है, प्रेमाराम जी का नाम है, सुनील जी का नाम है। पीपी चौधरी साहब का अभी तक मैंने कहीं सुना नहीं है। पीपी चौधरी नहीं, Pali जिला ही स्ट्रांग है। वहाँ किसी को भी लड़ाओ को फर्क नहीं है। जेतान में आपको पता है पहले भी सुरेंद्र गोयल जी ने जब टिकट कटा था और अविनाश जी को जब टिकट मिला था, उस समय सुरेंद्र गोयल जी ने पार्टी के सारे लोगों को इस्तीफे दिलवा दिए थे।
SC ST वर्ग के लिए भारतीय जनता पार्टी ने जो काम किया है, मैं आपको Pali शहर की Pali की बात कर दूँ, Pali को Pali Congress ने SC वर्ग को, ST वर्ग को अभी तक कोई जिला अध्यक्ष भी नहीं दिया, कोई महामंत्री नहीं दिया, कोई चेयरमैन, अभी तक कुछ नहीं दिया Congress ने। वो नारा Pali जिले में कहीं काम नहीं करता है कि जय मीम जय भीम, ये कहीं काम करने वाला नारा काम करता नहीं है। जहाँ कुछ क्षेत्रों को नहीं, भाई Pali जिले में जय भीम जय मीम वाला नारा काम नहीं करेगा और बीजेपी से लोग जुड़े हुए हैं।
Pali जिला जहां बीजेपी की 6 में से 5 विधानसभा सीटों पर विधायकी हैं और एक सीट निर्दलीय है Marwar Junction. हमारे साथ बीजेपी के नेता हैं, जिला महामंत्री हैं Sunil Bhandari. टिकट मांग रहे थे इस बार युवा होने के नाते, लेकिन बीजेपी ने ज्ञानचंद पारख को ही रिपीट किया है। Sunil Bhandari जी से जानते हैं कि क्या रहेगा इस बार, आप जिले का पूरा देख रहे हैं, जिले में क्या रहेगा? पिछली बार अब 2013 के चुनाव में 6 में से 6 सीटें बीजेपी के पास थी, पिछली बार 5 रह गई, इस बार क्या रहेगा? वापस कब जाएंगे, 6 लगाएंगे या 4 या 3 पे रह जाएंगे?
100% 6 में से 6 आएगी। उसका कारण भी ये है कि पिछले आप समझो कि हमने लगभग 10 सालों से Congress मुक्त जैसा जो सपना नरेंद्र मोदी जी ने देखा है, उसी सपने पे काम करते हुए हम आज के टाइम में 98% रिजल्ट भारतीय जनता पार्टी का Pali में है। 33 में से 30 जिला परिषद सदस्य हमारे हैं, 9 में से 8 प्रधान हमारे हैं, 9 में से 9 नगर पालिका हमारे पास में है। और तखतगढ़ में एक तखतगढ़ जो नगर पालिका है उसमें एक वार्ड के अंदर हमने Congress मुक्त किया है। वहाँ पे जो Congress का कैंडिडेट चुनाव लड़ रहा था वो बाहर से आके लड़ा तो उसको 0 वोट आया। तो हमने नरेंद्र मोदी जी के जो सपना है कि उसको जो rajasthan में या भारत के अंदर उस Congress मुक्त करना है, उसकी शुरुआत हमने Pali जिले से की है। और आज Pali जिले का पूरा रिजल्ट देखे, एक नहीं अभी 15-20 साल 40 साल से रेगुलर आप रिजल्ट देख रहे हो, जब Congress जीतती भी है तो Pali में बीजेपी का ही डंका बजता है। तो बीजेपी 100% 6 में से 6 सीटें लाएगी, उसमें कोई अतिशयोक्ति हो ही नहीं सकती।
Pali शहर में कई सारी समस्याएं हैं, लेकिन पंचायती बहुत चलती हैं यहाँ पे, बिना मुद्दे और निष्कर्ष की पंचायती। आपको क्या लगता है कि ज्ञानचंद पारख क्यों जीतेंगे इस बार? एंटी इनकम्बेंसी है उनके खिलाफ में, लोग बता रहे हैं जिस तरह से।
पार्टी से चुनाव लड़ते हैं, जब व्यक्ति की जो समस्या होती है वो समस्या समस्या तक रह जाती है, लेकिन जब चुनाव पार्टी जिसको सिंबल दे देती है, यहाँ के लोग सब कमल के पीछे रहने वाले हैं। व्यक्ति से अगर किसी का कुछ मतभेद भी होता है तो वो मतभेद सारे खत्म हो जाते हैं। कुछ समस्या है तो समस्या तो जिले में चलती रहती है, कोई भी समस्या आती है और जाती है, लेकिन जब राष्ट्र हित या प्रदेश के हित की बात होती है तो जनता और पार्टी के कार्यकर्ता सारा एकजुट होकर भारतीय जनता पार्टी को जिताने का काम करते हैं। वहाँ व्यक्ति विशेष के प्रति कुछ बात होती है तो भी वो गौण हो जाती है, क्योंकि पार्टी चुनाव लड़ती है।
ज्ञानचंद पारख युवावस्था से राजनीति में शुरुआत करते हैं, 25 साल तक कंटिन्यू विधायक है, छठी बार वो फिर से टिकट लाए हैं। क्या लगता है आपको बीजेपी को किसी युवा को मौका देना चाहिए था, या उन्होंने जो फैसला किया है उस पर आप वो तो कहेंगे कि सही है, लेकिन आपने टिकट मांगा था, क्या अभी टीस है या कुछ?
पार्टी का जो निर्णय होता है वो तो सर्वोपरि है, उसको तो अपन कुछ चैलेंज कर ही नहीं सकते। पार्टी ने जो निर्णय किया है वो हमारे सबको मानना और हमारे लिए सर्वोपरि है। लेकिन हमारी डिमांड जरूर थी, हम पार्टी में हैं तो हम लोग ये चाहते ही हैं कि नए को मौका मिले। इस बार नहीं मिला है तो अगली बार मौका मिलेंगे, मेहनत जरूर करेंगे और अगली बार कोशिश करके हम लोग पार्टी हमारे पे विश्वास करेगी और हमारे को टिकट देगी।
Marwar Junction सीट जो है वहां से प्रत्याशी अभी तक डिक्लेयर नहीं हुए हैं, क्या लगता है आपको पीपी चौधरी हो सकते हैं या केसाराम रहेंगे?
नहीं, पीपी चौधरी जी या केसाराम ये तो निर्णय पार्टी करेगी, लेकिन जो बड़े बड़े रूप में आ रहा है तो केसाराम जी का भी नाम है वहाँ पे, हेमंत जी चौधरी का भी नाम है, पेमाराम जी का नाम है, सुनील जी का नाम है। पीपी चौधरी साहब का अभी तक मैंने कहीं सुना नहीं है, न ऐसी कोई पार्टी, लेकिन वो फर्स्ट फेज में जहाँ जरूरत थी वहाँ उतारा था।
सांसदों को पार्टी उतार रही है,
Pali वैसे भी स्ट्रांग है और यहाँ पे किसी को ऐसा कोई कमजोर सीट नहीं है।
पीपी चौधरी के बिना स्ट्रांग है <laughs> या उनके साथ स्ट्रांग है?
नहीं, पीपी चौधरी नहीं, Pali जिला ही स्ट्रांग है, वहाँ किसी को भी लड़ाओ को फर्क नहीं है।
अच्छा,
जहाँ सांसदों को लड़ाया गया है वहाँ पे वहाँ की कुछ सीटों को देखते हुए भी मैकेनिज्म आस पड़ोस की सीटों पे अच्छा प्रभाव पड़े उस कारण से लड़ा है। Pali ऑलरेडी मजबूत है, तो मेरे को नहीं लगता यहाँ पे कहीं पे पीपी चौधरी की जरूरत।
नगर परिषद जो है सभापति वो बीजेपी से है अभी, अब अदावत चल रही है पार्टी से, क्या लगता है आपको फर्क पड़ेगा अगर वो बागी होते हैं तो?
वो बागी होते हैं तो उस समय का समीकरण क्या होता है, वो तो जैसे मैकेनिज्म सेट होगा उस हिसाब से।
उनके पास वोट हैं इतने कि आपको वो जाजम खींच सकते हैं बीजेपी की?
नहीं, इतना कुछ भी नहीं है। वोट है जो पार्टी का है और बोर्ड बनाता तो पार्टी का बोर्ड बनाता। अभी कोई परिस्थिति ऐसी होती है पार्टी के अंदर कि उसमें मैकेनिज्म सेट नहीं होता और काम नहीं होता है, तो उस हिसाब से ये कुछ ना कुछ हुआ है, लेकिन पार्टी के वोटर्स पार्टी के साथ रहेंगे।
जी।
तो ये Sunil Bhandari जी हैं, आपने बताया कि जिले में मारवाड़ और पाली 2 सीटों पे, एक और सीट है बाली, उस पर बात करेंगे। पुष्पेंद्र सिंह राणावत 5 बार विधायक हैं, छठी बार फिर, क्या लगता है नए चेहरे या पुष्पेंद्र सिंह राणावत का क्या परिणाम रहेगा? बेसिकली
परिणाम तो जीत ही है। अब जीत,
वहाँ बीटीपी कैंडिडेट उतार रही है, उनके आदिवासी वोट बैंक बहुत अच्छा है।
लेकिन पुष्पेंद्र जी का जो काम किया हुआ है वो पिछले 30 सालों से रेगुलर काम कर रहे हैं, उनका काम बहुत अच्छा है, वो लोगों से डायरेक्ट जुड़ा हुआ है। और मैंने खुद ने देखा है, मेरा प्रवास रहता है वहाँ पे, तो जहाँ वो ऊपर मगरा जो क्षेत्र है, उस मगरे क्षेत्र में उन्होंने जो काम किया है, मेरे को नहीं लगता कोई भी Congress का नेता या बीटीपी का नेता वहाँ जाके काम कर सकता है। उन्होंने प्रत्येक वहाँ रहने वाले लोगों के लिए, चाहे शादी हो, ब्याह हो, बीमारी हो, हर समस्या में उनका साथ दिया है। तो वो पहले जैसे साथ देते थे उसी तरीके से उनका साथ देंगे।
सुमेरपुर जोराराम जी कुमावत, टिकट बदलने की बात थी लेकिन टिकट ले आए वो, क्या लगता है सुमेरपुर में?
टिकट बदलने के लिए देखो क्या है कि सब लोग टिकट तो मांगने का हक है और सब लोगों ने टिकट मांगा है, ये ही एक लोकतंत्र है जिसमें सब लोगों का हक होता है। उन्होंने और पुरजोर तरीके से मांगा है सबने। मैंने
पिछली बार उनके सामने कमजोर प्रत्याशी थी रंजू रामावत, इस बार कह रहे हैं बिना काक फिर से कोशिश कर रही है। क्या रहेगा एक पॉलिटिकल पार्टी से तक बताएं आप, टक्कर रहेगी या निकाल लेंगे सीट?
बिना कॉक पहले जीती हुई है तो 2-2 4-4 5-5 हज़ार वोटों से जीती हुई है। जोरा राम जी 33,000 वोटों से जीते हुए हैं और बिना कॉक क्षेत्र में भी नहीं रही है। अगर वो वापस आती भी है तो क्षेत्र से अभी जुड़ी हुई नहीं होने के कारण से मेरे को नहीं लगता है कि वहाँ पर इनका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ेगा।
एक और विधानसभा क्षेत्र है आपके जिले में था पहले, अब ब्यावर जिले का हिस्सा हो गया है जैतारण, क्या लगता है अलग तरह की politics है वहाँ की, मगरा की, मेवाड़ की, मेरवाड़ा की और आपके इसकी नागौर वाला टच है उसमें?
जैतारण में आपको पता है पहले भी सुरेंद्र गोयल जी ने जब टिकट कटा था और अविनाश जी को जब टिकट मिला था, उस समय सुरेंद्र गोयल जी ने पार्टी के सारे लोगों को इस्तीफे दिलवा दिए थे। वहाँ मंडल अध्यक्षों ने इस्तीफे दे दिए थे और सुरेंद्र गोयल जी के साथ में चले गए थे। वहाँ फिर जिला संगठन लग के उसमें उन्होंने काम किया था। उस समय एक विपरीत चैलेंज था, उस चैलेंज को भी भारतीय जनता पार्टी ने जीत के बताया कि वो चैलेंज को एक्सेप्ट किया और उसी तरीके से जीत के बताया। तो इस बार तो मेरे को नहीं लगता कि ऐसी कोई वहाँ पे उनके पास में कोई चैलेंज है। अगर सुरेंद्र जी भी सामने लड़ते हैं तो मेरे को नहीं लगता किसी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है कि अविनाश जी नहीं जीत सकते हैं। पार्टी एकजुट है और पार्टी के सारे लोग, पहले कुछ भी हो सकता है, टिकट मांगने के समय
Congress ने अभी तक सिर्फ मारवाड़ सीट पर डिक्लेयर किया है प्रत्याशी, जी सोजत में भी किया है जहां पूर्व आईएएस है उनको, तो बाग और मारवाड़ पे आप नहीं कर पाए हैं।
नहीं, दो कर दिया
सोजत की बात करेंगे हम, हमारे साथ Rakesh Panwar हैं और अनुसूचित जाति जनजाति के मुद्दों पे आप लगातार एक्टिव हैं। राकेश जी जानेंगे क्या लगता है एससी वोट बैंक, Congress कह रही है हमारा मूल वोट बैंक है, किस ओर जाएगा?
ऐसी वोट बैंक पिछले कई सालों से तो लोग ये भ्रांति थी कि Congress से जुड़ा हुआ है, मगर नरेंद्र मोदी जी के आने के बाद में मैं प्रदीप जी आपको बताऊं कि राजीव गांधी जी कहते थे कि मैं 100 रुपये भेजता हूं और 10 रुपये पहुंचते हैं। जब से नरेंद्र मोदी जी ने कमान संभाली है, ये हुआ है कि हर मामले में, चाहे वो स्कॉलरशिप का मामला हो, SST के या उनके SST मुकदमों में उनका पेमेंट का भुगतान हो, डिजिटलाइजेशन हुआ है, मतलब सारा पेमेंट ऑनलाइन हुआ है। 100 रुपये का भुगतान SC वर्ग को, ST वर्ग को 100 का 100 भुगतान होता है, यानी कि पूरा पैसा उस SC वर्ग को मिलता है। सरकार की हर योजना है, सेंट्रल गवर्नमेंट की हर योजना में SC वर्ग को लाभ हुआ है, इसलिए SC वर्ग और ST वर्ग कहीं नहीं जाने वाला है, बीजेपी से जुड़ा हुआ है। और आप ये भी देख लीजिए, जहाँ भी स्टेट की गवर्नमेंट आई है, मध्य प्रदेश हो, जहाँ भी सरकार आई है, वहाँ SC वर्ग पूरा का पूरा 80% 90% वर्ग बीजेपी से जुड़ा हुआ है।
इस बार रिटायर्ड IAS, देश rajasthan के मुख्य सचिव रहे हुए, उनकी पत्नी RPSC में मेंबर है, इतनी बड़ी पर्सनालिटी को Congress ने और बड़ा बना के टिकट दिया है, सामने महिला प्रत्याशी है, क्या लगता है आप? सोजत सीट
सोजत सीट से पहले भी बीजेपी रही है, उससे पहले भी भाजपा रही है, संजना जी रहे हैं, तो वहाँ मेरे को लगता नहीं कोई समस्या आएगी। हाँ, वो IAS रहे हैं वो, बाकी ज़मीन पे जो है, जो ज़मीन पे जो लीडरशिप जो काम करती है, वो एक अधिकारी काम नहीं कर पाता। वहाँ पे शोभा जी मजबूत है, हमारा संगठन मजबूत है और वहाँ सीट निकलेगी, हमको अपेक्षा है।
जी, बाकी जगहों पे जो दलित वोट बैंक है वो निर्णायक है सभी जगह पे, और सुमेरपुर और बाली में आदिवासी वोट बैंक भी अच्छी संख्या में है। क्या लगता है अगर RLP जैसा कि दलितों पे प्रयोग कर रही है, BTP ST पे प्रयोग कर रही है, लगता है तो वोट अगर आप कह रहे हैं बीजेपी के साथ है तो वोट बैंक तो बीजेपी का टूट रहा है फिर?
RLP का ऑल ओवर आप देखिए पूरे rajasthan में उसका जो प्रभाव है वो नागौर या कुछ वहीं वहीं जगह मारवाड़ में है और मेवाड़ में, RLP हो या BTP हो, जैसे आप कह रहे हो ये BTP और ये हमारे सुमेरपुर बाली बेल्ट ये आते हैं। पुष्पेंद्र जी वहाँ से विधायक हैं, ये छठी बार उनको टिकट दिया पार्टी ने। पुष्पेंद्र जी जो काम करते हैं अनुसूचित जनजाति वर्ग के लिए, पुष्पेंद्र जी जिन्होंने वहाँ पे ज़मीन पे बहुत ईजी अवेलेबल है और SC वर्ग और ST वर्ग में उनकी वो पैठ है कि वो आराम से इस बार सीट निकाल देंगे वो इस बेल्ट में।
और बाकी पाली में SC ST जो कम्युनिटी है बेसिकली उसके मुद्दे क्या हैं, क्या लगता है किस तरह के काम होने चाहिए? परेशानी तो है, पिछड़े तो हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
SC ST वर्ग की सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है, हमारी समस्या ये है कि जहाँ आरक्षण है वहाँ तो इनको राजनीतिक प्रतिनिधित्व मिलता है, जहाँ पर आरक्षण नहीं है, जहाँ पे इनको मान सम्मान मिलना चाहिए, उनको पद मिलने चाहिए, वहाँ उनके लिए बहुत समस्या आती है। और ये सत्य है, जिला हेडक्वार्टर से लेकर कई समस्या आती है और ये है, इस पर पार्टी काम कर रही है। और मेरा तो ये पर्सनली ये मानना है प्रदीप साहब कि SC ST वर्ग के लिए भारतीय जनता पार्टी ने जो काम किया है, मैं आपको पाली शहर की पाली की बात कर दूँ, पाली को Congress ने Pali Congress ने एससी वर्ग को, एसटी वर्ग को अभी तक कोई जिला अध्यक्ष भी नहीं दिया, कोई महामंत्री नहीं दिया, कोई चेयरमैन, अभी तक कुछ नहीं दिया Congress ने। तो ये स्थितियां है एक्चुअल में कि एससी वर्ग एसटी वर्ग संतुष्ट है बीजेपी में। और ये थोड़े
Pali में 50-1 हजार मुसलमान भी है वोटर के तौर पे।
Pali में
हाँ, Pali सिटी में
Pali हाँ मोहम्मडन है, मोहम्मडन को मैंने कहा भाई वो नारा Pali जिले में कहीं काम नहीं करता है कि जय मीम जय भीम, ये कहीं काम करने वाला नारा काम करता नहीं है। जहाँ कुछ क्षेत्रों को नहीं, भाई Pali जिले में जय भीम जय मीम वाला नारा काम नहीं करेगा। और बीजेपी से लोग जुड़े हुए हैं। मैं सोशल वर्क, मैंने SC/ST के लिए खूब काम किया है, मैंने जमीन पे काम किया है, मैंने बीजेपी के लिए बूथ पे काम किया है, मैं वर्कर रहा हूँ जमीन से जुड़ा हुआ। ऐसी वर्क जब से नरेंद्र मोदी जी आए प्रदीप साहब, सरकार की जो योजना है, चाहे वो आवास वाली योजना हो, चाहे मुद्रा लोन वाली हो, आप गांव में जाओ तो नरेंद्र मोदी जी का प्रवक्ता है ऐसी वर्ग, वो बताता है कि उसको 25 किलो गेहूँ मिल रहा है, वो सरकार की योजना आपको हाथों पे गिनाएगा। ये है उनका।
मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी तो बहुत कर रहे हैं, Congress गवर्नमेंट अच्छा काम कर रही है एससी वर्ग के लिए।
मुख्यमंत्री जी 4.5 साल तक उन्होंने कुछ किया नहीं और ये चुनावी साल में उन्होंने घोषणा की और पब्लिक खुद कह रही है कि ज़मीन पे सीएम साहब काफ़ी लेट हो गए आते आते, तो काफ़ी लेट हो गए। और जालोर वाला जो प्रकरण हुआ, जितेंद्र हत्याकांड हुआ, एससी वर्ग के लिए rajasthan में, rajasthan पूरे देश में rajasthan SC/ST के साथ जघन्य अपराध करने में सबसे टॉप पे रहा है। और सरकार की जो भी योजना है उसमें योजनाओं में 60% क्या सेंट्रल गवर्नमेंट पैसा देती है। सरकार की सारी योजनाएं जो राज्य सरकार दी उसमें 60% का पेमेंट माननीय प्रधानमंत्री के वहाँ से आता है, सेंट्रल गवर्नमेंट से आता है। जमीन पे स्तर यह है कि हमारे प्रभारी मंत्री जी टीकाराम जी जौली है, आप Congress की बात कर रहे हो, टीकाराम जी जौली प्रभारी मंत्री है समाज कल्याण के, और समाज कल्याण की स्थिति यह है कि हमारा समाज कल्याण Pali जिले का खाली पड़ा है, दो बाबू चला रहे हैं। सरकार की कोई भी स्कीम जमीन पे इम्प्लीमेंट नहीं है सरकार की। और स्थिति यह है कि जिन जिन लोगों पे आरोप लगे हैं समाज कल्याण में, Congress के नेताओं ने उनको नियुक्तियां दे दी, Congress के नेताओं ने इनकी ट्रांसफर करा के, मतलब Congress ने Pali जिले में पूरा डरा खराब कर रखा है। Congress के राज में ये हुआ है कि नशा Pali संभाग में चरम पे है, आप आंकड़े उठा कर देख लीजिए, और नशा युवाओं को खराब कर रहा है। अफीम चरस गांजे के बारे में Pali जिले में सुन नहीं पाते थे, मगर ये 5 सालों में अशोक जी के वरदस्त प्राप्त नेताओं ने Pali को बर्बाद कर दिया है और ये पब्लिक मैसेज है। ये
हमारे साथ नवल किशोर जी रावल है, पूर्व उप जिला प्रमुख रहे हैं Pali के और ब्राह्मण समाज के बड़े नेता हैं। क्या लगता है वोट बैंक इस बार किस ओर जाएगा? पहली बार ऐसा रहा है rajasthan में आफ्टर डेमोक्रेसी कि rajasthan के लगभग लगभग कॉन्स्टिट्यूशनल पदों पे ब्राह्मण रहा है। विधानसभा अध्यक्ष रहा हो, आरपीएससी का चेयरमैन रहा हो, अधीनस्थ बोर्ड का चेयरमैन रहा हो, ह्यूमन राइट कमीशन, आपके तमाम ब्राह्मण समाज को खूब दिया है। मंत्री रहे हैं महेश जोशी, मंत्री रहे हैं बीडी कल्ला, काफी काफी मिला है, तो क्या ब्राह्मण वोट बैंक इस बार बीजेपी से खिसकेगा?
ब्राह्मण समाज शुरू से ही भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा हुआ है और किसी भी प्रलोभन को मानकर
दोनों पार्टियों से आधे आधे विधायक जीत रहे हैं।
पार्टी टिकट देती है तो वो तो जीत के आते ही है, लेकिन परंपरागत रूप से जो ब्राह्मण समाज है ना, वो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के साथ है और संपूर्ण रूप से भारतीय जनता पार्टी के सहयोग में ही रहेगा।
Pali का क्या लगता है आपको? आप मारवाड़ इलाके से आते हैं।
Pali से 6 में से 6 सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतेगी। जब हमारे rajasthan में Congress की सरकार थी तो भी 6 में से 5 सीटें Pali ने जीती थी, तो अब तो हमारा राज आने वाला है, तो निश्चित रूप से हम 6 में से एब्सोल्युटली बिल्कुल।
अच्छा, आप मान रहे हैं राज आएगा। आपके Marwar Junction की ही सीट डिक्लेयर नहीं हुई है,
मारवाड़ की सीट किसी कारणवश रुकी हुई है, वो भी बहुत जल्दी उसकी घोषणा हो जाएगी और 6 में से सीटें हम 6 जीत के जाएंगे और Pali की 6 सीटें निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी जीतेगी।
तो ये बेसिकली बीजेपी विचारधारा के लोग हैं जो Pali की 5 सीटें डिक्लेयर होने के बाद अपने विचार बता रहे हैं। देखना है परिणाम क्या रहता है। आप परिणामों पे नजर बनाएंगे 3 दिसंबर को। इससे पहले 25 नवंबर को चुनाव है और इस बार चुनाव की प्रक्रिया 25 नवंबर से पहले ही वोट डलने की शुरू हो जाएगी, क्योंकि सरकार ने, चुनाव आयोग ने सीधे तौर पे यह व्यवस्था की है कि जो विकलांग और 80 साल की अधिक उम्र वाले लोग हैं उनको घर घर जाके पहले से वोटिंग शुरू हो जाएगी। Rajasthan का चुनाव बड़ा रोचक होने वाला है और इस रोचक चुनाव को देखने के लिए सब्सक्राइब करें thinq 360 को।